हे एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं मारुति ब्रीज़ा के बारे में और ये इसका सीएनजी मॉडल है एंड वीएक्सआई वेरिएंट है। तो ये हमने रिसेंटली purchase किया है और काफ़ी टाइम से न्यू कार के लिए प्लान कर रहे थे, आ, लेकिन जो प्लान था वो ईवी के लिए था। सो फर्स्ट हमने टाटा टियागो ईवी बुक कराई थी और ऑलमोस्ट फाइनल उसका प्लान कर लिया था। बट उसके बाद जब काफ़ी लंबा ट्रैवल करने की बात आई, क्योंकि हमें 300 किलोमीटर जाना होता है बहुत बार, सो 300 किलोमीटर जाना है, 300 किलोमीटर आना है, सो ऐसी सिचुएशंस के बारे में सोच के फिर हमने ईवी का प्लान जो है वो स्किप किया। सो जब ईवी का ऑप्शन कैंसिल हो गया था तो उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन बचता है हाइब्रिड और सीएनजी। सो हाइब्रिड काफ़ी कॉस्टली होने की वजह से सीएनजी पे स्विच किया और Brezza CNG recently launch हुआ ही था। तो जैसे ही ये लॉन्च हुआ तो हमने लॉन्च वाले दिन ही बुक करा दिया था और उन्होंने थोड़ा सा एक्सपेक्टेड डिलीवरी टाइम ज़्यादा बताया था, लेकिन फिर भी उन्होंने विद इन अ मंथ वो गाड़ी उन्होंने अवेलेबल करवा दी है। सो मेन सबसे पहले आ जाते हैं इसके सीएनजी पे, क्योंकि मेन हाईलाइट जो है वो इसका वही है, क्योंकि ब्रीज़ा तो बहुत पहले से आ रही है अदरवाइज़। ये इसका सीएनजी का टैंक का प्लेसमेंट है। तो नीचे काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो साइज़ में इसके फिट होती हैं वो आ जाती हैं, और यहाँ पे तो आपको दिख ही रहा है कितना स्पेस है। स्पेस बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन काम चलाने के लिए ठीक है, अगर एक छोटी फैमिली है तो वो मैनेज कर सकते हैं। सीएनजी को इन्होंने यहाँ पे इस तरह से प्लेस कर दिया है। फिर आ जाते हैं इसके माइलेज पे, क्योंकि मारुति और माइलेज का तो बहुत पुराना रिलेशन है। तो मारुति में सबसे पहले जो देखा जाता है वो है माइलेज। सो जो माइलेज है वो पेट्रोल में इसका क्लेम्ड ट्वेंटी का है, और अभी हमने इसे पेट्रोल पे हाईवे पे भी चलाया था तो इसने 15 का माइलेज दिया था, तो वो 15 टू 16 ये माइलेज दे देती है हाईवे पे। और उसमें गाड़ी की जो स्पीड थी वो 100 से 120 के बीच में थी, थोड़ा और बेटर शायद दे सकती है 80 टू 90 की स्पीड में। फिर मेन आते हैं माइलेज के लिए, इसका सीएनजी वाला वर्जन ख़रीदा है तो सीएनजी पे इसका सिटी में माइलेज 18 का निकल के आया है, और हाईवे पे अभी प्रॉपर टेस्ट नहीं किया है, लेकिन 20 से 22 के आसपास इसका माइलेज हाईवे पे रहने वाला है। 25 क्लेम करते हैं तो 20 से 22 का माइलेज ये आराम से दे देगी, और ज़्यादा प्यार से इसे चलाने पे शायद ये डिज़ायर्ड जो माइलेज है 24-25 तक भी दे दे। तो बात कर रहे थे इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी में जो ब्रीज़ा है वो 4 स्टार रेटेड आया करती थी। सो ये एक मन में थोड़ा सा था कि बिल्ड क्वालिटी इसकी नॉर्मली जो मारुति की गाड़ियों की होती है उससे काफ़ी, उनसे तो काफ़ी बढ़िया है। और इसका जो डोर ओपन करते हैं, डोर ओपन क्लोज करने पे भी फील होता है। हमारा प्लान इसका ज़ेड एक्स आई वेरिएंट लेने का था, जो कि फुली लोडेड आ जाता है। सी एन जी में ज़ेड एक्स आई ही इसका टॉप वेरिएंट है, ज़ेड एक्स आई प्लस का ऑप्शन सिर्फ पेट्रोल में आता है। सो वो लेने का ऑप्शन रखा था, लेकिन अवेलेबल नहीं हो पाई थी वो टाइम पे। सो इसमें मैंने आफ्टर मार्केट जो हेडलैम्प्स हैं, जो कि इसके ओरिजिनल हेडलैम्प्स आते हैं एग्जैक्टली सेम वही हेडलैम्प्स आफ्टर मार्केट मैंने लिए थे थर्टी फोर थाउजेंड के। और ये जो हेडलैम्प है इनका जो विजिबिलिटी है, जो इनका थ्रो है वो बहुत ही बढ़िया है, एकदम ओरिजिनल हेडलैम्प्स की तरह ही। इनका भी मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा। डीआरएल्स जो हैं वो भी एकदम ओरिजिनल हेडलैम्प्स, आपको कोई बोल नहीं सकता कि आपने कहीं आफ्टर मार्केट लगवाए हैं। So high beam, low beam सब कुछ बहुत अच्छे से काम करता है और इनका जो थ्रो है वो भी बहुत ही बढ़िया है। सो इन डीआरएल्स की वजह से ही मेरा मेन मन था कि मैं लाइट्स यही वाली के साथ गाड़ी ख़रीदूँ, लेकिन आ, क्योंकि ZXI मिल नहीं पाया, सो फिर आफ्टर मार्केट ये लाइट्स चूज़ की थी। और ये काम प्रॉपर कर रही हैं, आप पैसा लगा है तो काम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लाइट्स की विजिबिलिटी, लाइट्स का थ्रो, ओरिजिनलिटी एकदम नज़र आती है, लगता नहीं है ज़रा भी कि आपने आफ्टर मार्केट लगवाई हुई है। बट इनकी अपनी कमियां हैं। जो बाहर से लाइट्स लेने का मैं बहुत टाइम से सोचा करता था और बताया जाता है उनके वीडियोज़ में, यूट्यूब पे या फिर उनसे बात करोगे आप तब, कि आपको कपलर टू कपलर कनेक्शन मिल जाता है, आपको कोई वायरिंग नहीं करनी पड़ती। तो वो इसे बनाते ही हैं लाइट्स को, कभी भी ये ओरिजिनल लाइट नहीं होती जिसमें वो डायरेक्ट कपलर से कपलर फिट कर दें। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये एक मार्क है, अब ये मार्क इसमें आया है और बाकी मैं कुछ पिक्चर्स डाल देता हूँ इस लाइट्स के जिस कंडीशन में ये आई थी। तो कुछ ना कुछ कमियाँ तो मिलने वाली हैं, लेकिन ये काम एकदम परफेक्टली कर रही हैं। लेकिन आप सोचिए कि मैं तीस से पैंतीस हज़ार रुपये पे कर रहा हूँ और उसके बाद मुझे एकदम ओरिजिनल ब्रांड न्यू लाइट्स मिल जाएंगी। बाहर से जो इनका ग्लास वाला एरिया वहाँ से ब्रांड न्यू मिलती है, लेकिन अंदर से काफ़ी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। और फिर मारुति भी उन चीज़ों के लिए मना करता है, वारंटी के लिए भी बोला जाता है, क्योंकि इनमें कपलर टू कपलर फिटिंग की है, कोई वायर कटिंग नहीं हुई है। स्टिल मारुति जो है वो इस चीज़ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। फिर इसके अलावा जो अलॉय हैं वो ZXI plus वाले मैंने इसमें लगवा लिए हैं और छोटी मोटी एक्सेसरीज़ जो हैं वो मारुति से मिल ही जाती हैं। तो वैसे उनका एक्सेसरीज़ पैक है साठ सत्तर हज़ार का, जिसमें वो अंधाधुंध क्रोम भर देते हैं और ढेर सारी एक्सेसरीज़ लगा देते हैं। बट वो सब ना लेके कुछ ही गिनती की एक्सेसरीज़ जो हैं वो मैंने यहाँ पे लिए हैं। बम्पर एक्सटेंडर है, यहाँ पे जो स्किड प्लेट्स हैं, और इनको भी चिपकाया जाता है ना, वो मारुति वाले प्रॉपर चिपकाते हैं। कई बार यहाँ पे नट बोल्ट लगा देते हैं, वो स्क्रू लगाए हुए हैं आगे वाले बम्पर में, आगे वाले यहाँ पे स्किड प्लेट्स में। तो इस तरह की कमियाँ भी काफ़ी छोड़ देते हैं। और इसके अलावा पार्सल ट्रे इसमें मैंने ली थी। तो ये चीज़ें हैं। अब इसके इंटीरियर की तरफ चलते हैं। तो ये ब्रीज़ा का इंटीरियर है, ऑल ब्लैक, इस तरह का इंटीरियर आ जाता है। यहाँ पे ये सिल्वर फिनिश मिल जाएगा ब्लैक के साथ और डी शेप में स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। ड्राइविंग डिसेंट है। यहाँ से फ्यूल का ये चेंज करने का ऑप्शन है, ट्रैक्शन कंट्रोल दिया हुआ है स्टैंडर्ड। सो ऐसे ऑफरिंग काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे मुझे इंटीरियर में वैसे तो सब कुछ बहुत ही डिसेंट सा लगता है, लेकिन ये जो पैनल है ये काफ़ी बढ़िया है। इसमें एसी के जो ये बटन्स दिए हुए हैं, ये कंट्रोल्स, इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। इसके अलावा सब कुछ डिसेंट है। जो प्लास्टिक क्वालिटी है वो हमेशा से वही मारुति वाली है। हुंडई हमेशा से मारुति से बेटर प्लास्टिक क्वालिटी इंटीरियर में देता है और बिल्ड क्वालिटी भी हमेशा से बेटर ही रहती है। और लेकिन अभी ब्रीज़ा में और 10 लाख से ऊपर की मारुति की गाड़ी में फिर भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया दे देते हैं। अदरवाइज़ छोटी गाड़ियों का तो आपको पता ही है मारुति की बिल्ड क्वालिटी का हाल। और वही सेम चीज़ इंटीरियर्स में है। इंटीरियर्स में भी जो क्वालिटी है वो डिसेंट मिल जाती है। आप इतनी, इतना पैसा इन्वेस्ट करने वाले हैं। अब ये गाड़ी साढ़े बारह लाख रुपए ऑन रोड आती है और विद एक्सेसरीज तेरह लाख हो जाती है। और तेरह लाख की गाड़ी के हिसाब से प्लास्टिक क्वालिटी और ये सब बहुत ही बेसिक सा लगता है अंदर। और जो टच स्क्रीन है वो सेवन इंच का आ जाता है एंड वो आपने देखा होगा मारुति में, टोयोटा में, सभी जगह ये जो स्क्रीन है वो सेम मिलती है। आ, मैं दिखा देता हूँ, इसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कार प्ले भी हैं, वायर्ड हैं दोनों, बट दोनों काम करते हैं वो प्रॉपर, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन इनका जो ये होम स्क्रीन है ये कितना ज़्यादा बेकार लगता है, मतलब ये होम स्क्रीन जो है ये इतना बेकार कर देता है अंदर बैठने पे जो फील है उस चीज़ को, बहुत बेकार। तो एक तो ये चीज़ बहुत बेकार लगती है मुझे, ये इनको अपने गाड़ियों में बेटर करना चाहिए। दूसरा जो इनकी की है, ये आप इनकी पाँच लाख की गाड़ी ले लो, चार लाख की गाड़ी ले लो और ये पंद्रह लाख की गाड़ी ले लो तो भी ये आती है। टॉप मॉडल में फिर भी एक छोटा सा फॉब की फॉब आ जाता है, वो भी लेकिन कोई ख़ास क्वालिटी का नहीं है, बट ये चाबी तो चेंज करनी ही चाहिए। ये चीज़ें हैं। सो ये था मेरा एक्सपीरियंस ब्रीज़ा के साथ। मेनली सीएनजी जो है वो ख़रीदा गया था माइलेज को लेके। माइलेज बहुत ज़्यादा नहीं दे रही है, लेकिन सिटी में अठारह उन्नीस भी देती है तो बहुत है, और हाईवे पे ट्वेंटी प्लस माइलेज मिल जाएगा तो वो सफिशेंट है। जो ज़रूरत थी वो पूरी हो जाएगी सीएनजी लेने की मेनली। और कंफर्ट वगैरह काफ़ी डिसेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कंफर्ट में। सो ओवरऑल एक अच्छा पैकेज ज़रूर ये ऑफ़र कर देती है। लेकिन आ, आप अगर एंथुजियाज हैं, थोड़ा और अच्छी गाड़ियाँ पसंद करते हैं ड्राइविंग से रिलेटेड, तो डेफिनेटली मारुति तो आपको डिसअपॉइंट करने वाली है। इवन मैं आई ट्वेंटी के बाद इसे चला रहा हूँ और मैं इसे हंड्रेड प्लस स्पीड पे क्रूज़ करता हूँ, तब मुझे आई ट्वेंटी ज़्यादा कॉन्फिडेंस दे रही है ब्रीज़ा से भी। शायद इसका ग्राउंड क्लियरेंस वो रीज़न है या फिर जो भी है स्टीयरिंग फीडबैक है, तो वो हर चीज़ मुझे हुंडई में इससे स्लाइटली बेटर लगा। और हुंडई से स्लाइटली बेटर जो है वो वॉक्सवैगन, स्कॉडा ये सब ऑफ़र करते ही हैं हमेशा से। सो इसके ड्राइविंग एक्सपीरियंस की बात करें तो अभी मैं इसे सीएनजी में चला रहा हूँ और सीएनजी में भी मुझे कहीं पे भी कोई पावर लैग या फिर ऐसा फील नहीं होता कि मैं कोई सीएनजी कार चला रहा हूँ। एंड सीएनजी लेने पे एक सवाल ये बनता है कि आ, पेट्रोल के ऊपर एक से सवा लाख रुपए जो एक्स्ट्रा लगते हैं वो वर्थ है या नहीं सीएनजी में आ, लेने के लिए, या फिर पेट्रोल गाड़ी ही बेटर रहती है, ब्रीज़ा पेट्रोल में भी आती है। तो पहले स्टार्टिंग में मुझे वर्थ नहीं लग रहा था, मुझे लगा कि आ, क्यों बेकार में सवा लाख रुपए एक्स्ट्रा देने हैं और पेट्रोल बेस्ट है, चलाने में भी ज़्यादा मज़ा आता है और बूट स्पेस भी ज़्यादा मिल जाता है। लेकिन जब रनिंग ही आपकी सौ किलोमीटर से ज़्यादा हो, रोज़ रोज़ की रनिंग आपकी सौ किलोमीटर से ज़्यादा है, तब ये फिर वर्थ नज़र आने लग जाते हैं एक एक सवा लाख रुपए। क्योंकि अब आपको चलानी इतनी रोज़ है तो आपको पंद्रह के एवरेज पे रोज़ चलाना इतना ज़्यादा सूटेबल नहीं होगा जितना कि आपको बीस के ऊपर एवरेज पे चलाना वो लगेगा। क्योंकि अभी एटी नाइन रुपीज़ पर केजी है सीएनजी और पेट्रोल अराउंड एक सौ सात है। तो ये अच्छा खासा डिफरेंस है माइलेज में भी और इन दोनों के पेट्रोल एंड सीएनजी के प्राइस में भी। सो रनिंग ज़्यादा है तो डेफिनेटली सीएनजी प्रेफर करना बनता है। और बस एक ही चीज़ जो है ड्राइविंग में बहुत ज़्यादा आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं उठानी पड़ेगी, कुछ आ, कमी नहीं लगेगी। बस जो बात है वो है बूट स्पेस की, तो वो भी अगर आप यूज़ कर सकते हैं, यूज़ेबल है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल यूज़ेबल नहीं है, लेकिन हाँ उसमें कॉम्प्रोमाइज़ ज़रूर है। बट रनिंग बहुत ज़्यादा है तो डेफिनेटली सीएनजी।